हेलो दोस्तों, BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR में आपका एक बार फिर से स्वागत है। अ, अभी नीचे मैंने एक वीडियो अपलोड करी है, उसे ज़रूर देख लीजिएगा। ओके, यहाँ पर एक, अ, गोदरेज कंज्यूमर से रिलेटेड है, अ, और बहुत अच्छे प्राइस पे आपको मिल रहा है और एक इसमें बाई सिंग, बाइंग सिग्नल है। अ, तो ओके, तो अगर आप इसे ख़रीदते हैं तो शायद आपको शॉर्ट टर्म में काफ़ी अच्छा प्रॉफिट होता हुआ नज़र आ सकता है। तो आप देख लीजिएगा एक बार इस वीडियो को, तो अच्छी कंपनी भी है लॉन्ग टर्म के हिसाब से भी। और नीचे डिस्क्रिप्शन में दो लिंक दे रखे हैं, एक में Angel Broking से रिलेटेड आपका फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा, एज वेल एज एक श्री राम जी का मंदिर बनने जा रहा है। ओके, और लोग उसमें काफ़ी, अ, अ, महत्वपूर्ण भूमिका अदा कर रहे हैं डोनेट करके, और ताकि मंदिर बने तो आप वहाँ पर जाके डोनेट कर सकते हैं अपनी इच्छा अनुसार। नीचे ये डिस्क्रिप्शन, ये लिंक है, तो आप लिंक पे क्लिक करेंगे, नीचे ही वेबसाइट पे आप पहुँच जाएंगे। एज वेल एज इस वीडियो में हम कुछ अलग बात करने वाले हैं। We are not talking about the particular share, okay, किसी शेयर से बात रिलेटेड बातें नहीं करेंगे, but we will talk about the thing happens in share bazaar. Okay, तो उससे रिलेटेड बातें करेंगे, तो वीडियो में देख लीजिएगा, मैं आपको कुछ अच्छी बातें बताऊंगा, अगर आपको अच्छी लगे तो आप उसे डेफिनेटली कैरी फॉरवर्ड करिएगा। तो आइए, अ, वीडियो की तरफ चलते हैं। तो देखिए, ये एक बुक है, शेयर मार्केट से कैसे मैंने कमाए 10 करोड़ रुपए, या फिर इंग्लिश में भी ये है, okay, how I made 2 million, अ, यहाँ देख सकता है, और how I made 2 million in the stock market. तो ये STOCK MARKET में उन्होंने 2 मिलियन कमाए हैं। 2 मिलियन पता है कितने दिन में कमाए हैं? 18 महीने में। 18 महीने में इन्होंने 10 करोड़ रुपए उस टाइम से, ओके, अपने टाइम में कमाए थे। आ, बहुत टाइम हो गया, लगभग 50 60 70 साल कह सकते हैं कि लगभग इतने साल पहले उन्होंने ये बनाया था। और उन्होंने एक, कौन है ये शख्स, पहले तो मैं उससे रूबरू करा देता हूँ। तो इनका नाम है NICOLAS DARVas. I think most of the people, uh, जानते हैं इनके बारे में, ओके, और जो नहीं जानते, ओके, और जो जानते हैं फिर भी एक बार सुन लीजिए क्या क्या जाता है सुनने में। तो देखिए, NICOLAS DARVas was a dancer, यहाँ पर आप देख सकते हैं, was a dancer and self taught, uh, investor and author. मतलब इन्होंने खुद ही सीखा है, ओके, कि कैसे इन्वेस्ट, इन्वेस्टमेंट करते हैं, कैसे ट्रेडिंग करते हैं। और इन्होंने एक बुक लिखी, लिखी है, how I made, okay, two, uh, two, uh, two million dollar, okay. तो ये इनकी फेमस बुक है। इसके अलावा उन्होंने और भी बुकें लिखी है, बट हम इसी बुक के रिलेटेड बातें करेंगे। देखिए, nowadays I am reading this book. <clears throat> तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर you are in a business of stock market तो आपको डेली स्टडी करनी पड़ेगी, डेली आपको सीखना पड़ेगा, और आपको गलती करने से बचने के लिए ना तो आपको बुक्स पढ़नी पड़ेगी। क्यों? क्योंकि बुक्स में आपको नॉलेज मिलेगी, एज वेल एज इन बुक्स में ना आपको ऐसी नॉलेज मिलेगी जिससे आप बचेंगे कि आप वो गलती रिपीट ना करें। अगर इस बुक की मैं बात करूँ, ओके, कैसे मैंने 10 करोड़ रुपए कमाए, या फिर इंग्लिश में जो ये 2 मिलियन डॉलर की ये बुक है, how I made 2 million dollar in the stock market, तो इसमें बताया है इन्होंने कि इन्होंने क्या-क्या गलतियां करी है।
ओके, इन्होंने बताया है कि किस तरीके से अठारह महीने में इन्होंने दस करोड़ रुपए जरूर कमाए, अठारह महीने में इन्होंने टू मिलियन डॉलर इन्होंने जरूर कमाए, बट उसके पीछे एक बहुत लंबा टाइम इन्होंने उसकी स्टडी के लिए लिया, एज वेल एज इन्होंने काफ़ी नुकसान किया। तो उस सब चीज़ें से रिलेटेड बातें करी है इन्होंने। ये मोस्टली ट्रेडिंग करते थे, ट्रेडिंग से इन्होंने पैसे कमाए हैं, बट स्टिल अगर हम बात करें यहाँ पर, हम इन्वेस्टर है, बट इन्वेस्टमेंट में भी देखिए वो वही गलती हम करते हैं जो ये करते हैं। ओके, इन्होंने तो इन्होंने हमें बताया है कि इन्होंने क्या गलती करी है। तो अगर आप इस बुक को परचेज़ करते हैं, पढ़ते हैं, ओके, कोई ज़्यादा कीमत की बुक नहीं है, इंग्लिश में 275 और अगर बात की जाए हिंदी में तो ये एक सौ दस रुपये की बुक मिल रही है। तो इसमें आपको थोड़े से पैसे खर्च करके एक अच्छी नॉलेज मिल जाएगी। ओके, आप कहीं भी जाइएगा इस बुक को ऑनलाइन परचेज़ कर लीजिएगा या बुक स्टोर पे आप मिल जाए तो वहाँ पर से देख लीजिएगा, तो आपको नॉलेज मिलेगी कि किस तरीके से इन्होंने गलतियाँ करी है और इन्होंने एक थ्योरी बनाई है। क्या थ्योरी बनाई है? तो इन्होंने एक थ्योरी बनाई थी BOX THEORY, जिसके नाम से आप जानते हैं। Okay, move in a specific specific box pattern. तो इन्होंने एक BOX THEORY अगर देखें तो he discovered his box theory. तो एक BOX THEORY बनाई है। जब इस बुक को आप पढ़ेंगे, ओके, तो आपको पता चलेगा कि BOX THEORY एग्जैक्टली है क्या। ओके, <clears throat> और इसके अलावा इन्होंने अपने व्यूज़ रखे हैं मार्केट के बारे में कि किस तरीके से शेयर ऊपर जाते हैं, किस तरीके से शेयर हमें खरीदने चाहिए और किस प्रोस्पेक्टस से हमें शेयर करनी चाहिए, अगर शेयर खरीद रहे हैं तो हमें क्या व्यू रखना चाहिए, तो वो सब चीज़ के बारे में हमें यहाँ पर सीखने को मिलता है। ओके, इस पाँच मिनट की वीडियो में सब कुछ नहीं बता पाऊँगा, ओके, बट स्टिल मैं आपको बताना चाहता हूँ कि इस बुक्स को पढ़िए और अगर आप बिजनेस में हैं शेयर बाज़ार के तो आपको डेफिनेटली पढ़ना चाहिए। देखिए, जब मैंने अपनी कॉलेज ख़त्म किया था, ओके, आई वॉज थिंकिंग कि ये मेरी लास्ट पढ़ाई है, इसके बाद मैं बिल्कुल नहीं पढ़ूंगा, but when if sorry now I am in I am in the business of financial, okay, finance के बिजनेस में हूँ, I am in the business of stock market. तो एवरी डे आपको पढ़ना पड़ता है, एवरी डे आपको मार्केट को पढ़ना पड़ता है, एवरी डे आपको स्टॉक की एनालिसिस करना पड़ता है, एज वेल एज बात की जाए तो आपको बुक्स पढ़नी पड़ती है, बुक्स से आपको नॉलेज मिलेगी और दूसरों की गलतियाँ से आपको कमी मिलते पता चलेगी कि दूसरों ने क्या गलती करी है, सो that हम वो गलतियाँ ना करें। ओके, और वो गलती हम नहीं करेंगे तो हमें फ़ायदा होगा और हम एक गलती करने से बच जाएंगे। तो यही सब है। इसके अलावा थोड़ा सा टेक्निकल भी पढ़िए, क्योंकि टेक्निकल पढ़ने से हमें क्या पता चलता है, इससे हमें पता चलता है कि हमें कब एंट्री लेनी है और कब एग्जिट करना है। एंट्री एग्जिट का वैसे कोई वो नहीं होता अगर हम इन्वेस्टर है, ओके, बट स्टिल एक मिल जाता है। आपने देखा होगा कोई स्टॉक आपने ख़रीदा, ओके, चार सौ पे ख़रीदा और हमने साढ़े चार सौ पे बेच दिया, बट उसके बाद वो पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ, छः सौ चला जाता है। ओके, मेरे साथ बहुत बार हुआ है। बट टेक्निकल से आपको एक पता सपोर्ट पता चल जाएगी, हाँ भाई ये शेयर और भाग जाएगा। FUNDAMENTAL से इसे पता चल जाएगा कि ये शेयर कितना फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, तो अगर हम इसे पोर्टफोलियो में रखते हैं तो ये हमें किस तरीके से कितने टाइम में कितना प्रॉफिट दे सकता है उसका कोई अंदाज़ा हम लगा नहीं सकते। तो हमें सब चीज़ की स्टडी करनी है, यही नहीं कि हम फंडा हम इन्वेस्टर है तो हम बस केवल स्टॉक को खरीदेंगे और खबर बैठ जाएंगे। हमें स्टॉक से कभी-कभी निकलना भी होता है, तो कब निकलना है उसके लिए टेक्निकल पढ़ना भी ज़रूरी है, ताकि हमें कुछ अंदाज़ा आ जाए, जो कि मैं आज के दिन में को मैं पढ़ भी रहा हूँ, जान भी रहा हूँ, सीख भी रहा हूँ। ओके, यूट्यूब पे बहुत सारे आपको चैनल्स मिल जाएंगे, आप उसमें देख सकते हैं। आप बहुत सारी बुक्स है उसे आप पढ़ सकते हो, और बाकी ये बुक को पढ़ना बिल्कुल मत भूलिएगा, काफ़ी अच्छी बुक है, इसमें आपको नॉलेज मिलेगी। ओके, तो ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं करते, बस सिंपल बताना चाहता हूँ। इस बुक को हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, जिसमें आप चाहे जो आपकी प्रेफर्ड लैंग्वेज हो, जिसमें आप कंफर्टेबल हो, उसमें पढ़िए। ओके, और जानिए कि एग्जैक्टली क्या-क्या गलतियाँ करी है और किस तरीके से ही made this milestone, okay, कि ही, how he achieve this milestone, वो भी बिना कुछ सीखे, जिसको शेयर बाज़ार से कोई नॉलेज नहीं है और सिंपल एक डांसर है, उसने इस तरीके से पैसे कैसे कमा लिए। तो कोई भी आ सकता है, कोई भी पैसा कमा सकता है। इट इज़ अ बिजनेस जिसमें कोई भी एंटर कर सकता है, and anyone can, uh, like made that kind of amount. Okay, और, uh, बस थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है और एंड नथिंग एल्स, थोड़ा टाइम देने की ज़रूरत है जो कि सब देते हैं। सो, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर करिएगा, एज वेल एज हमारे इस चैनल को ग्रो करने में मदद करिए। ओके, ताकि हम इस तरीके की वीडियो भी लाते रहें, एज वेल एज शेयर से रिलेटेड बातें करते रहे, फाइनेंस से रिलेटेड बातें करते रहे। तो thank you so much, God bless.